A very very happy new year मेरे सभी दर्श को, मेरे subscribers और मेरे plant lovers को, नए साल अच्छे से गुजरे मेरे शुब कामनाए आपके साथ। आज मेरे बागी चे सेर करवाऊंगी, दिखाऊंगी क्या पौधे हैं और कैसे पौधे रखा है मैंने, सिंपल शियरिंग है, आज की एपिसोड भारी भर कम बाते नहीं, पौधा जिन्हें पसंद है और गार्डनिंग जिनकी पैशन है, चलिए मेरे साथ दिखाते हैं, पौधा हमेशा हिल्दी होता है और कभी कभी नहीं भी। विंटर एक ऐसा मौसम है, आप कोई भी पौधा लगाए तो वो उग जाते हैं, ज्यादा देख भल जरूरी नहीं, बस धूप चाहिए दिन भर और थोड़ी निउट्रिशन और थोड़ी पैस्ट अटैक से बचा के रखना है, आपको अगर पौधा पे बिलकुल जानकारी ना हो, तो आप बस वीडियो देख लीजिए और एंटक रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप अगर सोच रहे हैं, मुझे तो पसंद है फूल, लेकिन इस जंजट को कौन संभाले, लेकिन दोस्तों सर्दियों में पिटूनिया एक ऐसा पौधा है, जिन्हें थोड़ी पानी दीजिए और कुछ नहीं, ये गेंदे देखिए कितने सुंदर खिले हैं, पिटूनिया फूल को आप कोई भी पौट पे लगाए, वो उग जाते हैं, लेकिन फैला हुआ पौट ही अच्छा होता है इनके लिए, हम समझते हैं, आप जब पौधे खरीदने जाओ तो पाँच पौधा एक दुकान और पाँच पौधा दूसरी दुकान, फिर चार दिन बाद पाँच पौधा दूसरे मार्केट से और पाँच पौधा तीसरे दिन, ये हमारे ग्राउंट फ्लोर पे बागीचा है, मेरी मा भी कुछ कुछ संभाल लेती है, यहां पर ये दिखाते हैं कितने सुन्दर पिटूनिया के पौट भर के खिला हुआ है, ये देखिये फूल कितने सुन्दर लग रहे हैं, है ना? हम जब छोटे-छोटे सैपलिंग्स लाते हैं, फूलों के रंग पता नहीं होता, यहां पर देखिये रेड और वाइट ब्यूटिफुल लग रहा है, ये कांबिनेशन बहुत ही अच्छा लग रहा है, ये देखिये ये है एशियतिक लिली, कितने सारे फूल खिले हैं, और सभी के रंग अलग अलग है ये डायन्थस का पौधा है, डायन्थस जून जुलाई तक रह जाता है, पर कुछ लोग इन्हें साल भर रख पाते हैं, हमारे शहर पे बहुत ज्यादा बारिश होने के कारण हम प्रिजर्व नहीं कर पातें, इनके बीज से आप अगले साल भी पौधा उगा सकते हैं, यह कर सकते हैं, क्या खूब ब्लीडिंग हार्ट खिला है, देखिए, ब्लीडिंग हार्ट का पौधा बहुत ही फैल गया है, और फूल भी खिले है, सुन्दर, यहां पर देखिए, तीन किसम के गुरहल खिले हैं, मेरे गादन पे 25 वराइटी के गुरहल हैं, मैं फिर कभी दिखाऊंगी आपको गुरहल, कितने सारे गुरहल खिलते हैं, तो आज ही देखिए, यहां पर चार किसम के गुरहल मेरे ग्राउन फ्लोर पे खिले हैं, और छट पे हम भी दिखाएंगे कितने सारे गुरहल खिले हैं, अब चलिए छट पे चलते हैं, हम दिख आते हैं मेरे टेरेस गारण गुरहल का पौधा देखिए कितना हिल्दी है और लाल फुल खेला हुआ है हर रोस तीन चार पांच तो खिलता ही है और यह है एजलिया के फूल एजलिया पौधे पर एक महीना तक रह जाता है और यह उतना भी जल्दी जरता नहीं तो फूल और यह देखिए गुलाबी रंग के गुड़हल इस पर मेरे छोटे से एक वीडियो है आप वो वीडियो देख सकते हैं यहां पर है गुलाब और यह है यूफोर्बिया मिली और यहां पर देखिए कितने सारे गुरहल खिले हैं मल्टी पेटल्ड और इंज कलर के गुरहल और यह गुलाब खिला हुआ है बहुत दिन से तो दोस्तों यह है मेरे बागीचा और कुछ-कुछ फूल दिखा रहे हैं आज तो सूरज की रोशने बिलकुल नहीं है और तापमान भी बहुत ही कम है आज बहुत थंड है तो यह देखिए गुलाब और यह है पॉइंट सिटिया यूफोर्बिया मिली और मेरे गार्डन कुछ इस तरह से दिख रहा है अब चलिए ले चलते हैं आपको बाइकलर एजिलिया के और यहां देखिए एगलोनेमा पेडिलेंथस ड्रेसिना के इस पर बहुत सारे वीडियोज हैं आप देख लीजे तो मदद होगी सब पौधा दिखाना मुश्किल है बस आप बता दीजिये अगर आपको देखना है यह क्रिस्मस कैक्टिस पौधा है इस पर कलिया आए है पर खिला नहीं है चलिए दिखाते हैं मदर प्लैंट फूल ख सारे पौधे बनाएंगे हमने इस पर वीडियो शियर किये हैं बस आई बटन क्लिक कीजिए तो आपको दिखने को मिलेंगे यह देखिए एंथूरियम का पौधा सच जाइगंटिक लीव्स फ्रेंस मॉन्स्टर जैसा पत्ते हैं वेल्वेटी है पत्ते चार साल पहले जब खरीदे थे तब पता नहीं था कि इतने सुन्दर लगेंगे दोस्तों आज यही पर वीडियो खतम करते हैं मिलते हैं अगले वीडियो लाइक शियर सब्सक्राइब कीजिए जरूर बताइए कैसी लगी आपको यह एपिसोड फेस्बुक इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए एमाजन लिंक पे क्लिक कर सकते हैं आपको जरूरी चीजे दिखने को मिलेंगे डिस्क्रिप्शन पर लिंक होगी और यह द सरही ऑाई